खबर यह है कि उत्तर भारत में लगातार बाढ़ का खतरा मंडराता हुआ दिख रहा है। himachal pradesh की तस्वीर और भी चौंकाने वाली है। जी हां, himachal pradesh में बाढ़ का कहर लगातार बढ़ता हुआ दिख रहा है। सात जिलों में भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है, जिससे हालात और खराब होने की आशंका है। जबकि कई जिलों के लिए मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। बारिश की वजह से जगह-जगह लैंडस्लाइड हुआ है, जिसके कारण 828 सड़कें बंद हो गई हैं। अगले तीन दिन भारी बारिश और फ्लैश फ्लड की चेतावनी दी गई है।
जो 11 तारीख को जो एक्टिविटी है सबसे ज़्यादा रहेगी प्रदेश में। जो अभी पहले आपको जो पश्चिमी विक्षोभ और मानसून सिस्टम का जो इंटरेक्शन आपको पहले हिमाचल के पे दिख रहा था, अब वो 11 तारीख को उसका जो प्रभाव है मैक्सिमम वो, अ, Uttarakhand में भी दिखेगा। जो हिमाचल में इम्पैक्ट था वो ज़्यादा था, उतना इम्पैक्ट Uttarakhand में नहीं रहना चाहिए, लेकिन फिर भी जो हैवी से वेरी हैवी रहने 11 तारीख को तो हमारे जो ज़्यादातर डिस्ट्रिक्ट्स है उसमें ही मिलने वाली है। और लगातार पीछे भी बारिश हमको मिली रही है, तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं जो क्यूमुलेटिव इम्पैक्ट है, इफेक्ट है, तो वो देखने को मिलेगा आपको जो हिल्स में खासकर अगर देखें।
और बात सिर्फ हिमाचल की नहीं है, देश की राजधानी दिल्ली में भी बाढ़ का खतरा लगातार मंडरा रहा है। यमुना खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। हथनीकुंड बैराज से छोड़ा गया पानी तेजी से यमुना के जल स्तर को बढ़ा रहा है। यमुना के किनारे वाले निचले इलाकों को खाली कराया गया है और लोगों को सुरक्षित जगहों पर जाने की सलाह दी गई है। एहतियात के तौर पर लोहे वाले पुल को भी बंद कर दिया गया है। इसके अलावा दिल्ली के स्कूल भी बंद रहेंगे।